Hello everyone, welcome to my channel. तो आज की इस वीडियो में हम बंद कॉलर नेट वाले ब्लाउज की कटिंग करना सिखाएँगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने नेट लिया है और यहाँ पर मैंने अस्तर लिया है। अस्तर हमारा सूती है कॉटन का। तो सबसे पहले हम यहाँ पर क्या करेंगे, आगे वाले पल्ले की कटिंग करेंगे। तो अस्तर को हम यहाँ पर अच्छे से बिछा लेंगे फोल्ड करके। और यहाँ पर ब्लाउज की लंबाई बारह इंच है, दो इंच का मार्जिन लेंगे। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, चौदह इंच पर निशान लगाएँगे। और ये ब्लाउज हमारा कॉलर वाला है तो इसीलिए शोल्डर की चौड़ाई हम यहाँ पर रखेंगे तेरह इंच। तो तेरह को आधा करेंगे तो साढ़े छः इंच पर हमें निशान लगाना है, ठीक है, इस तरह से। और यहाँ से आर्मोल की लंबाई नापेंगे तो आर्मोल की लंबाई छः इंच रखेंगे। आर्मोल की लंबाई साढ़े छः इंच तक ले सकती हैं, ठीक है। और यहाँ पर एक इंच पर आर्मोल की गुलाई करेंगे कुछ इस तरह से। और सीने की चौड़ाई हमारी बत्तीस इंच है तो बत्तीस के चौथाई भाग हुए आठ इंच और दो इंच का सिलाई मार्जिन लेंगे। और कमर की चौड़ाई हमारी छब्बीस इंच है तो छब्बीस के चौथाई भाग हुए साढ़े छः इंच और एक इंच प्लेट के लिए मार्जिन लेंगे। तो यहाँ पर हमें क्या करना है, साढ़े सात इंच पर निशान लगा देंगे और दो इंच का सिलाई मार्जिन लेंगे। अब हम यहाँ पर प्लेट का निशान लगाएँगे। तो बंद वाली साइड से हमें प्लेट की चौड़ाई लेनी है साढ़े तीन इंच और यहाँ पर टक्स पॉइंट लेंगे दस इंच। तो यहाँ पर निशान लगा देंगे और इस तरह से तिरछे में लाइन खींचेंगे। तो यहाँ पर मैंने निशान लगा दिया है। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, इसी निशान के ऊपर कटिंग करेंगे। और दोस्तों प्लीज़ इस वीडियो को लाइक भी कर देना, क्योंकि आप लोग लाइक करना भूल जाते हो, तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर लाइक कर देना। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं हमने आगे वाले पल्ले को कटिंग कर लिया है। यहाँ पर हमने गले की कटिंग नहीं करी है, क्योंकि इसमें हम क्या करेंगे, बंद कॉलर डिजाइन का गला बनाएँगे, ठीक है। तो गले की कटिंग हम बाद में करेंगे। अब हम यहाँ पर पीछे वाले पल्ले की कटिंग करेंगे। तो अस्तर को हमें फोल्ड करके बिछा लेना है और यहाँ पर क्या करेंगे, किनारी है तो इसकी कटिंग करेंगे। फिर हमें आगे वाले पल्ले को लेना है और इसके ऊपर कुछ इस तरह से रखेंगे, बिल्कुल एक बराबर रख लेना है। और रखने के बाद हमें निशान लगाना है। आगे वाले पल्ले पर हमने आर्मोल की गोलाई एक इंच रखी थी, तो पीछे वाले पल्ले पर हमें आर्मोल की गोलाई डेढ़ इंच रखनी है, ठीक है। और ऊपर से सेम निशान लगा देंगे। फिर हम यहाँ पर इस पल्ले को हटा देंगे और यहाँ से क्या करेंगे, कटिंग करेंगे। जहाँ पर हमारा निशान लगा है उसी निशान के ऊपर कटिंग करेंगे।
तो यहाँ पर मैंने कटिंग कर लिया है। अब हम यहाँ पर प्लेट का निशान लगाएंगे। तो प्लेट की चौड़ाई हम यहाँ पर रखेंगे पाँच इंच और लंबाई रखेंगे चार इंच। तो इस तरह से सीधी लाइन खींचेंगे। एक इंच चौड़ी हमारी यहाँ पर प्लेट रहेगी। तो यहाँ पर मैंने कटिंग कर लिया है। अब हम यहाँ पर नेट को लेंगे, इसको इस तरह से फोल्ड करेंगे। और फोल्ड करके हमें इसके ऊपर आगे वाले पल्ले को रख लेना है और रखने के बाद हमें कटिंग करना है। यहाँ पर हम थोड़ा सा नेट ज़्यादा कटिंग करेंगे क्योंकि सिलने के बाद हमें इसको अच्छे से कटिंग कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने आगे वाले नेट की कटिंग कर ली है, ठीक है, आगे वाले पल्ले की। अब हम यहाँ पर पीछे वाले पल्ले की कटिंग करेंगे। तो नेट को हमें अच्छे से बिछा लेना है और इसके ऊपर हम यहाँ पर पीछे वाले पल्ले को रखेंगे और रखने के बाद हमें कटिंग करना है। यहाँ पर भी नेट की थोड़ी ज़्यादा ही कटिंग करना है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने पीछे वाले पल्ले की भी कटिंग कर ली है। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, बाजू की कटिंग करेंगे। तो नेट को हमें कुछ इस तरह से बिछा लेना है फोल्ड करके। और यहाँ पर हमारी बाजू की लंबाई पाँच इंच है। यहाँ पर एक इंच का मार्जिन लिया है, ठीक है। फिर हम यहाँ पर दो इंच पर निशान लगाएंगे और कुछ इस तरह से गुलाई करेंगे। बाजू हम पफ वाली बनाएंगे। तो बाजू की चौड़ाई हमारी सात इंच है तो सात इंच पर निशान लगाएंगे। और इतना हमने देखिए यहाँ पर मार्जिन लिया है, ठीक है, बीच में प्लेटें डालने के लिए। तो अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, इसी निशान के ऊपर कटिंग कर लेते हैं, ठीक है। पफ वाली बाजू में हमें कपड़े को ज़्यादा लेना होता है, ठीक है। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, हल्की सी गहराई देंगे। ये वाला हिस्सा हमारा आगे की तरफ रहेगा। तो यहाँ पर क्या करेंगे, कट लगा देंगे इस तरह से। तो यहाँ पर हमारी बाजू की कटिंग हो गई है और यहाँ पर हमारी लेस है, तो इसको हम क्या करेंगे, नीचे की तरफ लगा लेंगे, ठीक है। तो इस तरह से हमने बंद कॉलर नेट वाले ब्लाउज की कटिंग करना सिखाया है और इसकी सिलाई अगली वीडियो में दिखाएंगे। तो उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आई है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे जो हमारी आने वाली वीडियो है वो आप लोगों को सबसे पहले मिलेगी। तो मैं मिलती हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। आखिर तक वीडियो देखने के लिए thank you.